हेलो गाइस गुड मॉर्निंग सुबह के साथ बज़े हैं और देखिए पग्गी किस तरह से सोया हुआ है हम पग्गी को अपने साथ ले गए ही सोते हैं यह दोनों बच्चों के बीच में सोता है यह देखिए बड़ी मज़े से लिटा हुआ है और यह उठेगा भी नहीं मैं से इसको उठाना चाहूंगे तो पगी पगी गूड मॉर्निंग पगी इसका कोई रियक्षन नहीं है तो हम आज दे सेकिंड का सूट कर रहे हैं और हम आपको आज पग्गी को दिखाएंगे आज पग्गी क्या क्या करेगा आज हम बाहर इसको घुमाने लेके जाने वाले ह और आप देखना ये किस तरह से सफ़र को एंजोई कर दो तरह से सब्सक्राइब जेखने विई रेखने अन् ये आप देखने में पार अपने से सब्सक्राइब, इस से कहें हैं इस अब दिन के तीन बज़ रहे हैं और जैसे कि आपने देखा था कि हम कहीं जा रहे थे तो हम अपने चाचे के गर रहे हैं और यहां का मोसम भी बहुत अच्छा है दूप निकली हुई है और पगी तो यहां के बस खेली रहा है जब से पगी पगी सिट सिट डाउन गुड़ बोई है ना सिट सिट अब हम अपने घर आ चुके हैं और पगी बहुत थक चुका है सफर करके और यह बहुत ज़्यादा टायड है देखिए कैसे आँखे बार-बार मीच रहा है और हमने यहां पर सारे कप्र उतार के रखे थे लेकिन यह बस इस टाम आराम करना चाहता है किसे से बात भी करना नहीं चाहता अब यह फ्रैस होना चाहरा है और अच्छे से फ्रैस होकर फिर यह सोने के लिए जाएगा ओ यह नो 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 इसका पेट तो कुछ ख्राब सा लग रहा है आज इसने सही से खाना ने खाया साइद इसकी कुछ तवित ख्राब है मिचाने पोटी भी थोड़ी सी आज हम सारे दिन में अच्छे से ब्लोग नहीं बना पाए क्योंकि आज हम भार गए थे और पगी भी ठग गया था सामको आने के बाद और अब यह सो गया था आकर और अब हम इसे सुसु पोटी करवाने के लिए रात को लाए हैं रात के दस ब ऊच्का गए लिए